नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि कर्नाटक के एक गांव में कुछ दिन पहले दलित समाज के एक बच्चे ने हिंदू धर्म के मंदिर में जाकर देवी देवता की मूर्ति को टच कर लिया था। उसके छूने से आपको बता दें कि वो मूर्ति अपवित्र हो गई थी और उसे फिर से पवित्र कराने के लिए उस गांव के ब्राह्मणवादी और मनुवादी लोगों ने उन दलित परिवार पर साठ हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया था। लेकिन आपको बता दें कि उन्होंने उसी समय हिंदू धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म अपना लिया था और बाबा साहब अंबेडकर और बौद्ध भगवान की हिंदी देवी देवताओं की मंदिर में उनकी तस्वीर रख ली थी। लेकिन अब आपको बता दें कि एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है कि उस गांव के जो मंदिर में दलित समाज की लोगों के छूने पर वो अपवित्र हो गई थी मूर्ति। अब आपको बता दें कि उस मूर्ति पर बाबा साहब अंबेडकर और jai bhim का झंडा उस हिंदू मंदिर पर लगा दिया गया है। वो वीडियो लगातार आप देख पा रहे होंगे सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रही है कि हिंदू देवी देवताओं के मंदिर पर jai bhim का झंडा लगाया दलित समाज ने। यह बड़े गर्व की बात है। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।